गुद्ध मॉर्निंग बच्चों, आज हम EBS में नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, चैप्टर नमबर 15 और चैप्टर नमबर 15 का क्या नाम है? इसका नाम है टाइम्स ओफ एमरजेंसी ठीक है? E-M-E-R-G-E-N-C-Y, एमरजेंसी की जो प्रॉपर हिंदी होती है बच्चों, वो होती है आपातकाल थोड़ी सी अजीव लग रही होगी आपको, क्या मैंडम बता रही है, कितनी डिफिकल्ट है, ठीक है? तो थोड़ा सा हम इसके बारे में पहले समझते हैं, ये आपातकाल क्या होता है? आपातकाल का मतलब, कोई ऐसी घटना का घडित होना होता है, जिसकी तैयारी हमने पहले से नहीं की होती है, जो अचानक से हो जाती है, रैननम हो जाती है, ठीक है? कोई भी ऐसी ट्रेजरी, यानि की दुरगटना भी बोल सकते हैं, उसको डिजास्टर भी बोल सकते हैं, उसको जो अपने आप हो जाती है, और अपने आप होने पर क्या करती है? लोगों को नुकसान करती है, जो लोगों की चीज़ें होती है, जो प्रापर्टी होती है, उन कौन से टाइम पर घटती हैं क्या क्या होता है उनमें ये सारी बाते हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं और साथ में ये भी पढ़ने वाले हैं कि emergency अगर आ जाए तो हमें क्या करना चाहिए पैनिक होना चाहिए मतलब घवराना चाहिए या शांती से अपने दिमाग को चला कर ये सोचना चाहिए कि नुकसान तो होना ही है तो हम ऐसे क्या खोशिस करें जिससे कि हमारे नुकसान कम से कम हो जाए ठीक है तो वैसे देखा जाए तो बहुत important chapter है क्योंकि ये जो emergency है इसका सामना हमें कभी नगभी करना पड़ता है अब हम एक ऐसे चित्र में रहते हैं जहाए emergencies कम आती है लेकिन जो लोग coastal areas में रहते हैं वहाँ पर emergency अक्सर कर आती रहती है तो वो लोग हमसे ज़ादा courageous होते हैं हिम्मती होते हैं emergency को deal करने में लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हमारे सामने कभी emergency आएगी ही नहीं हो सकता है कि हमारी जो personal life है उसमें कोई energetic situation आ जाए तो ऐसे situation को deal करने के लिए हमको हमेशा तैया रहना चाहिए ठीक है चलिए अब हम chapter को read करना start करते हैं और उसके through और detail में जाएंगे कि emergency क्या होती है कौन कौन से type की emergency होती है and how to deal with that disasters fine let's start reading the chapter events that occur suddenly causing great loss of life and property at a particular place is a disaster सबसे पहला है न डिजास्टर किसे कहते हैं events यानि की घटनाएं अकर जो घटित होती हैं suddenly अचानक से ऐसी घटनाएं जो अचानक से घटित होती हैं causing great loss of life और जिनकी वज़े से क्या होता है इंसान के जीवन का बहुत नुकसान होता है बहुत हानी होती है and property और इंसान के सामान का भी नुकसान होता है at a particular place किसी एक विशेज जगे पर पूरे सारे एरिया में नहीं होता है ऐसा कुछ है जो अचानक होती है और जिससे हमारा और हमारे हमारे जीवन का और हमारे संपत्ती का दोनों का नुकसान होता है और वो किसी पर्टिकुलर प्लेस पर घटित होती है ठीक है और डिजास्टर में अफेक्ट अफ्यू पीपल एंड होल कम्यूनिटी लिविंग इन कि द एडिया ठीक है यह लिविंग इन डाट एडिया कुछ भी हो सकते हैं यह रोंगे ठीक है दालगा देते हम यहां पे के पर तो डिजास्टर क्या कर सकता है डिजास्टर हमें प्रभावित कर सकता है डिजास्टर जो है वो कुछ लोगों को प्रभावित कर सकता है या पूरे के पूरे समुदाय को कम्यूनिटी मतलब समुदाय लोगों के पूरे के पूरे ग्रुप को प्रभावित कर सकता है जैसे अभी ये जो corona time चल रहा है, ये भी तो एक प्रकार का disaster ही है, क्योंकि ये अचानक से आया, और ये हमारे जीवन को, हमारी property को नुकसान पहुचा रहा है, लेकिन इसमें थोड़े लोग शामिल नहीं है, इसमें बहुत सार है, यानि कि पूरा का पूरा जो हमारा समाज है, इंसानों का समाज है, ठीक है, human society है, उस पूरी society को ये नुकसान पहुचा रहे हैं, और हम इससे deal कर रहे हैं, ठीक है, बहुत time होगे हमें deal करते हुए, और आगे भी हम अभी करेंगे और deal, तो इस तरह की situation, जो बिना सोचे, अचानक से हमारे सामने आज आती हैं, और खराब तरीके से आती हैं, च्छे तरीके से नहीं आती हैं, खराब तरीके से आती हैं, उस time को, उस accident को, उस दुरगटना को, उस event को, emergency कहते हैं, ठीक है, अब देखे, disaster can be classified into two categories, disaster जो होता है, उसके दो category बना सकते हैं, कैसे, एक natural disaster और एक man-made disaster, अब जो कोरोना की लड़ाई थी, वो भी तो इसी बात पर थी, कि कोरोना एक virus है, तो ये एक natural virus है, या man-made virus है, तो starting में तो ये हुआ कि virus तो naturally होते हैं, इनसान तो अब नहीं बनाते हैं, लेकिन बाद में इस तरीके के revelations हुए, इस तरीके की खुला से हुए, कि जो कोरोना virus है, वो चाइना के scientist ने बनाया है, खुद बनाया है, और उसके बाद दुनिया को दुनिया में छोड़ दिया ह या वो गलती से छूट गया, ठीक है, पूरी दुनिया में उसको फैला दिया गया, जिससे की लोग परेशान हों, उनकी जाने जाएं, और चाइना को इससे फाइदा हो, लेकिन चाइना को खुद भी तो नुकसान हुआ, तो इस तरह से हम disaster को देख सकते हैं, कि disaster natural है, यानि मेरी अपनी सोच यह है, कि भले ही disaster natural हो, लेकिन natural disaster को लाने में indirect रूप से इंसान का तो हाथ होता ही है, अगर बाड़े आ रही हैं, तो उसमें हमारा हाथ है, अगर अगर earthquakes आ रहे हैं, तो उसमें हमारा हाथ है, ठीक है, अगर earthquakes आ रहे हैं, तो उसमें हमारा हाथ है, थोड़ ठीक है, बहुत हद तक man-made ही होते है, बस उनका जो रूप सामने आता है, वो natural होता है, ठीक, बाकी का आप पढ़ेंगे, तो स्वेम देखी, accidents due to human errors are known as man-made disasters, accidents जो होते हैं, जो दुरगटनाएं होती है, due to human errors, देखो, error का मतलब क्या होता है, गलतिया, human का मतलब इंसान, तो इ कारण, preposition है ये एक, तो इंसान की गलतियों की वज़े से, जो accidents होते हैं, जो दुरगटनाएं होती है, वो man-made disasters, उनको हम कहते हैं, जैसे कि earthquakes है, ठीक है, भूकम्प है, flood है, बार है, tsunami है, cyclone है, ये सारे natural disaster हैं, जिनके भी मैंने नाम लिये, लेकिन इनके आने में भी, कही न कही रोल जो होता है न, इनसानों का ही होता है, कि इनसान प्रक्रती के साथ इस तरह से व्यवहार कर रहा है, कि प्रक्रती को disastrous होना पड़ता है, हमारे लिए हानिकारक होना पड़ता है, तो ये सारे चीज़ें, which happen जो होती है, due to some changes in the nature, nature में कुछ परिवर्तन होते हैं, nature अं a little about these calamities, ठीक है, so that we become equipped to face such emergencies and learn what to do in such situation, थोड़ा ता लंबा है, ब्रेक करके पड़ते हैं, तो let us find out, चलो पता करें, a little about, थोड़ा बहुत, these calamities, यानि की calamity में संकट है, जो हमारे साथ संकट घटित होते हैं, या हमारे उपर जो calamities आती हैं, जो संकट आते हैं, उनके बारे में हम चलो पता करें, so that, ताकी, ये conjunction है, we become equipped, हम equipped हो जाएं, यानि की हमारे अंदर इस तरीके की ताकत आजाएं, हम पहले से व्यवस्था कर सकें, हम व्यवस्थित हो जाएं, ठीक है, to face such emergencies, इस तरीके की जो आपातकाल की सिद्या हैं, उसको face करने का मतलब होता है, उसका स खड़े होने के लिए, उसे लड़ने के लिए, face करने का मतलब उसे लड़ना, and learn, और ये सीखने के लिए, what to do in such situations, कि इस तरीके की situations में, हम क्या करें, हम कैसे कोशिस करें, कि कम से कम लोगों की जान जाए, हम ये कोशिस कैसे करें, कि हमारे नुकसान कम से कम हो, ठीक है, चा तो क्या सीखना है? सबसे पहले सीखना है कि होता क्या है ये disaster ये होती क्या है calamities ये होती क्या है emergencies कितने type की होती है और जब इंके examples हम पढ़ेंगे तो इनके reasons भी पढ़ेंगे कि ये क्यों होती है और फिर last में होता है कि हम उनसे बचने के लिए क्या-क्या चीजें कर सकते हैं तो बहुत सारी इसमें natural disasters दिये हुए हैं flood है cyclones है landslides है tsunamis है earthquakes है तो एक-एक करके हम सब के बारे में पढ़ते हैं सबसे पहले किस से start करेंगे floods यानि की बार से start करेंगे ठीक है तो चलिए बच्चों हम start करते हैं flood से flood का मतलब क्या होता है बार्ड क्या होता है बार्ड को हम floods बोलते हैं जब नदी शान्ती से बैती है तो नदी है और जब वह इस तरह से बहे कि उसका पानी चारो तरफ भर जाए चारो तरफ बिखर जाए नदी के जो तट होते हैं नदी के जो किनारे होते हैं वो रहे ही ना क्योंकि नदी का पानी उनके नानों को तोड़ कर चारो तरफ फैल जाए बिखर जाए लोगों को नुकसान पहुंचाए लोगों की घर मकान तोड़ दे और सारी शारा जो शहर है वो डूबने की स्थिती में आ जाए तो उसको हम बाड़ कहते हैं ठीक है तो floods occur बाड़े आती है when the level of water in a river increases कब आती है जब पानी का जो लेवल है नदी के अंदर ठीक वो बढ़ जाता है यानि की नदी की गहराही अब इतनी नहीं रहती है जितना पानी है तो जाहिर सी बाते के पानी उपर आएगा due to very heavy rains ऐसा कब होता है बारिश बहुत जादा होने से होता है melting of glaciers जो पहाडों के उपर बरफ जमा है उसको glacier बोलते हैं उन पहाडों को तो जब पिघलते हैं तो वो बरफ पानी में convert होके पूरे नदी में आ जाती है due to over warming यानि की गर्मी जादा बढ़ने की वज़े से और landslides या फिर जो धर्ती slide करती है तूट जाती है मतलब पहाड़ियां पहाड़ियां चटक जाती है तूट जाती है फिसलती है उसकी वज़े से वो बरफ भी नीचे आती है तूटकर और वो सारा पानी बन के नदियों में पहुँच जाती है अब जैसा कि मैं कह रही थी कि उपर से देखने में flood एक लगता है natural disaster अब देखो लेकिन flood आने के कारण कौन-कौन से दे रहे हैं ओवरवार में गर्मी का जादा बढ़ना तो क्या गर्मी अपने आप जादा बढ़ती है नहीं गर्मी बढ़ाने के लिए हम इंसान जिम्मेदार होते हैं length slides अपने आप होते हैं कई बार अपने आप होते हैं लेकिन most of the time उसके लिए हम जिम्मेदार होते हैं अच्छा पानी का जो लेवल भड़ता है वो अपने आप नहीं भड़ता है उसके लिए भी हम जिम्मेदार होते हैं तो flood उपर से देखने में ऐसा लग रहा है कि एक natural disaster है लेकिन वो हमारी वजह से आई है हमने कुछ ऐसे काम किये हैं अपने environment में अपने परियावरण में अपने atmosphere में जिसकी वजह से प्रक्रती मजबूर हो गई है वैसे प्रक्रती को मा बोलते हैं ठीक है मा प्रक्रती बोलते हैं तो प्रकरती मा मजबूर हो गई है कि वो गुस्सा करे और उनके गुस्से के जो sources हैं कि वो कौन-कौन से भाव सी गुस्सा कर सकती है तो एक भाव उनका बाढ़ भी है कि उनको जब बहुत तेज गुस्सा आती है तो बाढ़ा जाती है अब गुस्सा किसकी वज़े से आती है हमारी हरकतों की वज़े से सोचो आपकी ममी को गुस्टा क्यों आती है या मेरी ममी को गुस्टा क्यों आती है क्योंकि मैं या आप कुछ ऐसी हरकते करते हैं कुछ ऐसे काम करते हैं जो उने बिल्कुल भी पसंद नहीं इसकी वज़े से उनको घुसा आती है इसी तरह से हम महा प्रकृति के साथ भी कुछ ऐसी हरकते करते हैं कुछ ऐसे काम करते हैं जिससे प्रकृति नाराज हो जाती है और नाराज की स्वरूप फिर बाढ़ाती है और उस बाढ़ से हमें नुकसान होता है तो simple सी बात क्या है बार कब आती है जब नदी में पानी का level उपर उठ जाता है जब पानी का level बढ़ जाता है तो बार आती है पानी का level क्यों बढ़ता है बारिश जादा होने की वज़े से glaciers के पिघलने की वज़े से ठीक है आगे चलते है अब the destruction मतलब सर्वनाश, विनाश, नुकसान, जो बार से cause होता है, यानि कि बार जिसका कारण होती है, जो बार की वजह से होता है, is no less, यानि कि कम नहीं है, in no less नहीं, is no less, या बिलकुल भी कम नहीं है, जो बार से होने वाला नुकसान है, वो नुकसान बिलकुल भी किसी वी तरह से कम नहीं है, बहुत जादा है, कैसे, crops are washed away, जब वो बार का पानी खेतों में जाता है, तो खेतों में जो फसले खड़ी होती है, वो सब बह जाती है, खराब हो जाती है, Houses are damaged, आसपास जो जो जोबडियां होती है, जो कच्छे मकान होते हैं, वो सब तूट जाते हैं, खराब हो जाते हैं, पीपल not only lose their belongings, बट animals and their own lives as well, लोग, अपनी belongings यानि की जो भी उनके पास सामान होता है, वो सब खो देते हैं, और साथ में क्या, जानवर भी खो देते हैं, क्योंकि बहुत सारे जानवर अपने आपको बचा नहीं पाते हैं, और बार के पानी में मरकर बह जाते हैं, और अपना खुद का जीवन भी इंसान को देते हैं, बहुत सारे इंसान भी बार में बहे जाते हैं, मर जाते हैं, इस तरह से अगर हम देखे हैं, तो यूज मतलब बहुत बड़ा, इससे हग मत पढ़िएगा, प्लीज मैं कई बार आपको बता चुकिए हूँ, ठीक है, और हमारी संपत्ती का बहुत नुकसान होता है, जब बार आती है, और बार जब जाती है, तो भी नुकसान होता है, तो even when the flood water recedes, recedes मतलब जब बार का पानी नीचे उतरता है, जब बार का पानी कम होता है, नदी पहले के जैसे नॉर्मल होती है, तब क्या होता है, it often brings epidemics, तो यह जो बार का पानी है, यह अकसर कर अपने साथ लेकर आता है, epidemic महामारी, महामारी को epidemics बोलते हैं, जैसे की cholera, यानि कि उस इलाके में रहने वाले सारी लोग बिमारियों से ग्रस्त होने लगते हैं, क्यों? क्योंकि गंदिगी बहुत सारी रह जाती है, जैसे बार में जो भी bodies मर जाती है, अब बार का पानी तो बह गया, तो जो body मरी पड़ी हुई है, चाहे वो इंसानों की है, चाहे वो जानवरों की है, वो गंदिगी फैलाती है, ठीप? तो गंदिगीों से होने वाली, जो गंदे पानी से होने वाली जो बीमारियां है, वो बीमा कि पूरे वर्ल्ड की साइटी को प्रभावित कर रहा है ठीक है और यह एपिडेमिक है क्योंकि जिस इलाके में आ रहा है उस इलाके के सारे लोगों को प्रभावित कर रहा है तो एपिडेमिक से द्वारा बड़ा जो शब्द है वो पेंडेमिक है तो कॉलरा हैजा हो जाता है टाइफाइट से हम गुजड़ते हैं मलेरिया हो जाते हैं कि मच्छर बहुत हो जाते हैं तो जो हमें और ज्यादा नुकसान पहुचाता है ठीक जो यूमन बींग्स औन आनिमल्स यानि कि जस टाइम पर बाढ़ आई थी उस टाइम पर तो नुकसान इतम तेजी से होता है कुछ समझी नहीं आता कि हम क्या करें क्या ना करें लेकिन बाद में जब पानी नीचे उतरता है पानी जब चला जाता है उसके बाद जो इस्तियां होती है ना इतनी गंदी बदबुदार इस्तियां होती है कि एक तो घर नहीं है तूट गया जानवर नहीं है सारे हमारे मर गए बिलॉंगिंग्स नहीं है कोई मकान नहीं है दुकान नहीं है जो काम हम कर रहे थे से निपटने के लिए परियाप्त इंतजामात होने चाहिए जो हमारी government होती हैं जो हमारी सरकारें होती हैं या जो NGOs होते हैं ठीक है जो समाज की help के लिए बनाए जाते हैं वो लोग आगे आए और आगे आके ऐसी स्थितियों में जो लुकफस करें हैं उनकी help करें पहली चीज यह जरूरी है और दूसरी चीज वह जरूरी है कि हम इस तरीके की conditions आती क्यों है इन पर विचार करें और उनके जो cause निकल रहे हैं जो उनकी कारण बन रहे हैं उन कारणों को ही खतम कर दें तो अगर हम किस चीज का कारण खतम कर देंगे तो वह काम नहीं होगा न तो जैसे अभी साल में अगर मान लीजिए कि 50 बार बार आती है ऐसा मान कर चलते हैं कि साल में 50 times बार आती है लेकिन अगर हमने कारणों को खतम किया तो वो 50 से घटकर 30 हो सकती है ना 20 बार तो कम से हम बार से बच जाएंगे ना ठीक तो ये दोनों तरफ हमको काम करना है एक तो जो बार आ रही है तो उसके लिए हमारे पास में क्या प्लानिंग है हम क्या करेंगे उससे बचाने के लिए अपने आपको ताकी हमारा कम से कम नुखसान हो और दूसरा हम ऐसा क्या करें जिससे की बार की जो frequency है वो frequency को हम थोड़ा सा reduce करें ठीक है तो ये था flood का concept जो अब आप लोग समझ गए होंगे कि बार क्यों आती है और बार आने से क्या होता है अब आगे है अर्थक्विक पढ़ना है साइकलोन्स पढ़ने है लैंड्सलाइट्स पढ़ने है सुनामी पढ़ने है बट वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे कुछ पिच्चर्स में आपको बार की दिखाती हूं कि लोग किस तरह से बार में परेशान होते हैं देखिए और उसके साथ ही वीडियो एंड हो जाएगा ठीक है तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे चिल देन कीप वाचिंग मैं वीडियो पढ़ते रहिए और सोचते रहिए कि हम क्या बदलाव ला सकते हैं, ओके बाए झाल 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 झाल